जय हिंद साथियों, स्वागत है आपका मेरे अपने YouTube channel पर। साथियों, आज हम बात करने वाले हैं सोल्जर क्लर्क के पेपर के बारे में, जो कि जबलपुर का पेपर है, सोल्जर क्लर्क का पेपर है, ठीक है। तो अब ए टू जेड हम पूरा सोल्व करने वाले हैं आज के इस वीडियो पर। तो साथियों, अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस ज़रूर कर लीजिएगा, क्योंकि आपको पता है मेरे चैनल पर मैं इंडियन आर्मी की रैली भर्ती है, चाहे टी हो, चाहे रैली भर्ती हो, चाहे ए आर हो, जेड आर हो, रिलेशन भर्ती हो, तो पूरे वीडियो आपको बना आपको पूरी वीडियो प्रोवाइड करता हूँ और आर्मी की जो पेपर है वो भी आपको मैं सोल्यूशन पूरा वीडियो डालता हूँ, ठीक है। तो चलिए आज हम क्लर्क का पेपर सोल्व करने वाले हैं जबलपुर ए आर ओ का। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। पहले सेक्शन पर आपको सामान्य ज्ञान के क्वेश्चन रहेंगे एक से पाँच तक, ठीक है। पहले हम सामान्य ज्ञान के क्वेश्चन सोल्व करते हैं। पहला नंबर क्वेश्चन दिया है, ग्रेड मास्टर किस खेल से संबंधित है। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि खेल से संबंधित जितने भी क्वेश्चन हैं आप याद कर लीजिएगा, क्योंकि आर्मी के पेपर में खेल से संबंधित एक न एक क्वेश्चन जरूर आता है। मैंने पिछले दो क्वेश्चन पेपर सॉल्व करवाया था, जीडी के थे वो, तो उसमें भी आपने देखा था खेल से रिलेटेड आपको क्वेश्चन दिखे गए थे, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन है, ग्रे ग्रेड मास्टर खेल किससे संबंधित है। साथियों ये खेल जो संबंधित है शतरंज से संबंधित, ठीक है। तो पहले का आंसर क्या हो जाएगा, नंबर सी। सेकंड क्वेश्चन है, सरदार सरोवर योजना किस नदी पर स्थित है, ठीक है। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और अपडेटेड क्वेश्चन है। सरदार सरोवर योजना किस नदी पर स्थित है, तो साथियों इसका आंसर हो जाएगा नर्मदा नदी पर, ठीक है। इस, इससे और क्वेश्चन बनते हैं कि नर्मदा नदी के किनारे अभी एक और स्टेच्यू ऑफ लिबर्टी बनाई गई है, वो किसकी है, सरदार वल्लभ भाई पटेल की। आपको ये भी याद रखना है और इसकी लंबाई भी याद रखना है कितनी है, एक सौ बयासी मीटर, ठीक है। ये दो चीज़ों को आपको माइंड में रखना है क्योंकि ये दो चीज़ों से भी आपका क्वेश्चन बनने वाला है, ठीक है। साथ ही एक और मैं आप चीज़ को बता दूं कि ये भारत का दूसरा सबसे बड़ा बांध है, ठीक है। सरदार सरोवर योजना पर बनाया गया, तो ये योजना अपनी भारत की सबसे प्रमुख योजना है, ठीक है। इसकी जो लंबाई है वो कितनी है, एक सौ तिरसठ सेंटीमीटर इसकी लंबाई है, ठीक है। सरदार सरोवर योजना की जो बांध बनाया गया उसको एक सौ तिरसठ लंबाई है, ठीक है। ये क्वेश्चन भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महात्मा गांधी के द्वारा प्रकाशित किया गया पत्रिका का नाम क्या था, ठीक है। तो महात्मा गांधी द्वारा जो पत्रिका थी वो प्रकाशित की गई थी, उसका नाम क्या है, तो साथियों उसका जो नाम है वो है यंग इंडिया। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, नंबर डी, यंग इंडिया। चौथे नंबर का क्वेश्चन है, श्रीहरिकोटा किस राज्य में स्थित है, ठीक है। श्रीहरिकोटा जो है आंध्र प्रदेश में स्थित है, आपको याद रखना है, ये भी बहुत अच्छा क्वेश्चन है, आंध्र प्रदेश में स्थित है। और एक और मैं आपको बता दूं इससे कुछ और जानकारी, श्रीहरिकोटा में पुलकिट झील के निकट स्थित है, ठीक है। इसरो का प्रमुख केंद्र है श्रीहरिकोटा जो है पुलकट झील के किनारे स्थित है। कौन सी झील, पुलिकट, ये भी आपको पूछा जाता है, तो ये भी याद रखिए, पुलिकट झील के किनारे स्थित है, ठीक है। और जो आपका जो आंध्र प्रदेश है इसकी नई कैपिटल क्या है, आपको पता होगा क्या है, अमरावती। आपको कैपिटल भी याद रखना है, इससे भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। आंध्र प्रदेश की राजधानी क्या है, अमरावती।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, रानी की बाव नामक बावड़ी किस प्रदेश में स्थित है? ये भी बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, रानी की बाव बावड़ी किस प्रदेश में स्थित है? तो ये जो है साथियों गुजरात में स्थित है, ठीक है। इसका कौन सा आंसर आंसर हो जाएगा? नंबर सी। गुजरात की कैपिटल क्या है? गुजरात की कैपिटल आपको सभी को पता होगा क्या है, गांधीनगर। मैं आपको अभी भी याद दिला दे रहा हूँ कि कैपिटल भी आपको याद करना है, एक ना एक कैपिटल आपको देखने को मिलने वाली है आर्मी के पेपर में, ठीक है। गुजरात की क्या राजधानी कैपिटल होगी? गांधीनगर। इससे रिलेटेड और क्वेश्चन बनते हैं साथियों, इसकी और जानकारी मैं दे दूं कि जो है इस चित्र को जुलाई 2018 में आरबीआई द्वारा 100 के नोट पर चित्रित किया गया था। किसको? रानी की बाव को, ठीक है। इसे यूनेस्को के विश्व विरासत स्थल में सम्मिलित किया गया है रानी की बाव को। तो अपना पहला सेशन खत्म होता हुआ, इसमें जीके के समान क्वेश्चन पूछे जाते हैं। अब सेकंड सेक्शन आपका चालू होता है समान विज्ञान का। अब हम इसको सॉल्व करते हैं। तो इसमें पहला क्वेश्चन दिया हुआ है, सूर्य के चारों तरफ किसी ग्रह के रास्ते को कहते हैं, ठीक है। यहाँ पर दिया हुआ है रूट, कास्टिम हाईवे, आकाशगंगा और ऑर्बिट। तो साथियों इसका जो आंसर रहने वाला है वो रहने वाला है ऑर्बिट, ठीक है। ऑर्बिट को हिंदी में क्या कहते हैं? ग्रह। तो आप याद रखिएगा, ऑर्बिट को हिंदी में ग्रह कहते हैं, ग्रह पथ कहते हैं, ठीक है। ग्रह पथ कहा जाता है ऑर्बिट को। तो इसका क्या आंसर हो जाएगा? ऑर्बिट। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, आँख के सामने का पारदर्शी भाग क्या कहलाता है? ठीक है, आँख के सामने का पारदर्शी भाग जो क्या कहलाता है? कॉर्निया कहलाता है। तो इसका कौन सा आंसर हो जाएगा? नंबर ए। एक और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इससे बनता है साथियों कि नेत्रदान के समय नेत्र नेत्रदान के समय मनुष्य द्वारा क्या दान किया जाता है? ठीक है, तो यहाँ पर कई लोग रेटिना लगा के जाते हैं, पर रेटिना बिल्कुल गलत है। क्या दान करते हैं साथियों? कॉर्निया को दान किया जाता है, ठीक है। तो इसका क्या आंसर हो जाएगा? नंबर ए आंसर सही हो जाएगा, कॉर्निया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि किसी रोगी के शरीर का तापमान 40 डिग्री हो तो फ़ारेनहाइट स्केल पर इसका तापमान क्या होगा? तो साथियों इसका आंसर आपको 104 फ़ारेनहाइट हो जाएगा। इसका एक सूत्र होता है, आप उससे निकाल लीजिएगा, एफ माइनस थर्टी टू कोष्टक गुणित फाइव अपॉन नाइन बराबर डिग्री सेंटीग्रेड। आप यहाँ मान रख दीजिएगा, आपको यहाँ मान रखते ही आपका आंसर पता चल जाएगा, ठीक है। तो इसका कौन सा आंसर सही हो जाएगा? Number A 104 degree Fahrenheit. Next question है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। यहाँ पे बोला गया है कि आइंस्टाइन ने सापेक्षता सिद्धांत दिया था, कौन सा दिया था? ई बराबर एम सी का स्क्वायर, ठीक है। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन था, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? नंबर ए, ई बराबर एम सी का स्क्वायर। दसवें नंबर का क्वेश्चन है, दसवें नंबर का क्वेश्चन है साथियों, निम्न में से कौन सा विकल्प गैर नवीनीकरणीय साधन है? तो यहाँ पे गैर नवीनीकरणीय सुन आपको बताना है कि कौन सा गैर नवीनीकरणीय साधन है, ठीक है। तो इसका कौन सा आंसर हो जाएगा? नंबर एक कोयला। बाकी ये सब नवीनीकरणीय साधन है। कोयला जो है जो है गैर नवीनीकरणीय साधन है, ठीक है।
साथियों नेक्स्ट सेशन सी है, जिसमें आपको गणित के क्वेश्चन देखने को मिलेंगे ग्यारह से बीस, ठीक है। तो हम गणित के क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। ग्यारहवें नंबर पर दिया हुआ है पाँच सौ रुपये पर छः प्रतिशत वार्षिक दर से चार वर्ष का ब्याज ज्ञात करो। तो यहाँ पर देखिए पाँच सौ रुपये दिया है, छः प्रतिशत दी है और समय चार वर्ष दिया हुआ है, ठीक है। तो हम सूत्र के मुताबिक इसको जमा लेंगे। पाँच सौ रुपये पी मूलधन दिया हुआ है और आपका ए दिया हुआ है, प्रतिशत ए दिया हुआ है और आपका टाइम दिया हुआ है और हम बटे में सौ कर लेंगे, ठीक है। यहाँ पे हम पूरा रख देंगे पाँच सौ गुणित छः गुणित चार, पूरी वैल्यू पुट कर दिए और सौ इनपुट कर दिए, ठीक है। दो शून्य से दो शून्य कट जाएगा और तीनों का गुणा कर देंगे फाइव पॉइंट फाइव गुणित छः गुणित चार का, ठीक है। छः छः पंजे तीस, तीस का चार में गुणा कीजिए तो एक सौ बीस आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है। तो ऑप्शन में आप देख लीजिए एक सौ बीस है, यस एक सौ बीस दिया हुआ है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, नंबर डी का इसका आंसर रहने वाला है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, दो संख्याओं का अनुपात तीन अनुपात चार है, यदि प्रत्येक संख्या में से पाँच हटा दिया जाए तो प्रत्येक अनुपात पाँच अनुपात सात हो जाता है, तो संख्या ज्ञात कीजिए। दो संख्या बोला है तीन एक्स, तीन मान लेंगे हम उसको, दो संख्या बोला है तो हम क्या मान लेंगे तीन और एक चार मान लीजिए, ठीक है। तीन एक्स मान लीजिए और एक चार एक्स मान लीजिए, तीन एक्स अपॉन चार एक्स। इसमें क्या बोला हुआ है क्वेश्चन में कि प्रत्येक संख्या में से पाँच हटा घटा दिया जाए या हटा दिया बोला घटा दिया जाए, ठीक है। तो हम यहाँ पे माइनस फाइव कर देंगे, माइनस फाइव तो किसके बराबर हो जाता है, फाइव अपॉन सेवन के बराबर हो जाता है। तो साथियों आप इसका तिरिया गुणा कर दीजिए, तिरिया गुणा करेंगे तो सात पना पैंतीस हो जाएगा, पैंतीस माइनस सात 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 दून चौदह सत्तरी इक्कीस हो जाएगा, सॉरी सत्तरी इक्कीस हो जाएगा एक्स माइनस सात पना पैंतीस बराबर पाँच का इसमें गुणा कर दीजिए, तिरिया गुणा करना है, पाँच चौके बीस एक्स माइनस पच्चीस। आप इसको घटा दीजिए, ये देखिएगा यदि पैंतीस में से बीस गए तो कितना बचेगा साथियों, दस बचेगा, और यहाँ पे पैंतीस में से दस बचेगा और इक्कीस में से बीस गए तो एक्स बचेगा, तो एक्स का मान क्या आ गया, दस आ गया। अब यहाँ पर क्या बोला हुआ है, तो संख्या ज्ञात कीजिए, ठीक है। हमको संख्या ज्ञात करना है, हमारी संख्या क्या थी, थ्री एक्स थी और क्या थी, फोर एक्स थी, है ना। तो थ्री एक्स तीन का दस में गुणा कर दीजिए तो ये तीस हो जाएगा, और यहाँ पे चार का दस में गुणा कर दीजिए तो चालीस हो जाएगा, तो हमारी संख्या क्या हो जाएगी, तीस और चालीस। तो साथियों यहाँ पर देखिए ये क्वेश्चन का आंसर गलत दिया हुआ था, पैंतीस और चालीस दिया हुआ है, पर इसका जो आंसर आने वाला है वो तीस और चालीस आने वाला है, ठीक है। आपने यदि ये क्वेश्चन गलत भी करके आए होंगे तो उसका आंसर आपका सही निकलने वाला है, तीस और चालीस इसका आंसर आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, चार सौ एक्स का मूल ज्ञात करें, ठीक है। बहुत ही ईजी क्वेश्चन है।
बीस परसेंट बराबर चार सौ, एक्स का मान ज्ञात कीजिए। डायरेक्ट आपको क्या करना है, एक्स गुणित बीस कर देना है अपॉन सौ कर देना है, ठीक है, बराबर क्या बोला है चार सौ। तो आपको क्या करना है, बीस पंचे सौ कर देना है और पाँच का चार सौ में गुणा कर दीजिएगा तो आपका दो हज़ार आंसर निकल के आ जाएगा। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, ज़्यादा घबराना नहीं है इस टाइप के क्वेश्चन में, बहुत ईजी क्वेश्चन पूछे जाते हैं, बस आपको माइंड लगाने का है, ठीक है, ज़्यादा आप टेंशन ना लीजिएगा, मैथ्स बहुत ईजी आती है इंडियन आर्मी के पेपर में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी आयताकार मेज की सतह के ऊपर का परिमाण 28 मीटर है और क्षेत्रफल 48 मीटर स्क्वायर है, तो उस मेज के विकर्ण की लंबाई याद कीजिए। थोड़ा सा ये क्वेश्चन लंबा है पर ईजी है, थोड़ा सा दिमाग लगाना है। पहले आयत का परिमाप ज्ञात करना है। आयत का परिमाप क्या होता है और उसका सूत्र आपको लगाना है। आयत का परिमाप होता है टू एल प्लस बी, ठीक है, तो ये परिमाप हो गया। और आयत का क्षेत्रफल कितना होता है, और क्षेत्रफल होता है एल गुणित बी, ठीक है, तो ये दिया हुआ है। तो एल प्लस बी क्या दिया हुआ है आपको, परिमाप दिया हुआ है अट्ठाईस और एल गुणित बी मतलब क्षेत्रफल कितना दिया हुआ है चौदह, ठीक है। तो एल प्लस बी बराबर हम दोनों को काउंट कर लेंगे तो कितना आ जाएगा अपना, एक मिनट थोड़ा सा, ठीक है साथियों, अब हम सॉल्व करते हैं। आयत का परिमाप क्या होता है, आयत का परिमाप होता है टू एल प्लस बी और बराबर परिमाप का दिया हुआ है अट्ठाईस। तो ठीक है, हम वैल्यू पुट कर देंगे यहाँ पर, तो एल प्लस बी और ये टू अपना जो रहेगा इधर चल जाएगा भाग में, तो दो एकम दो, दो चौके आठ, एल प्लस बी बराबर चौदह हो गया और एल गुणित बी बराबर परिमाप अड़तालीस का स्क्वायर दिया हुआ है, ठीक है, अड़तालीस दिया हुआ है। तो साथियों यहाँ पर देखिए हमको ये दो संख्याओं का ऐसी संख्या बताना है जिसका प्लस भी करें तो चौदह आ जाए और गुणा करें तो अड़तालीस आ जाए। तो वो दो संख्या कौन सी है, आठ और छः। देखिए उसको प्लस करेंगे तो चौदह हो जाएगा, यदि गुणा करेंगे इनके तो अट्ठाईस अड़तालीस ये आ जाएगा, ठीक है। तो हमको लंबाई प्लस चौड़ाई आपका परिमाप एल और बी हमको आठ और छः मान लेना है, ठीक है, आठ और छः मान लेना है। तो यहाँ से हम विकर्ण निकालेंगे। तो विकर्ण का सूत्र क्या होता है, यहाँ पर हम विकर्ण का सूत्र लगा देंगे। आपको समझ ना आए तो आप कमेंट्स कर दीजिएगा, मैं कमेंट्स में इसका सॉल्व आपको दे दूँगा, उतना हार्ड नहीं है। यहाँ पे विकर्ण का हम सूत्र लगा देंगे तो यहाँ विकर्ण लग जाएगा बराबर यहाँ पे चौंसठ हो जाएगा और यहाँ पर कितना हो जाएगा छत्तीस। तो इसका पूरा योग करेंगे तो कितना आ जाएगा आपका सौ आ जाएगा और सौ का स्क्वायर कितना होता है दस का स्क्वायर, ठीक है, दस। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा दस आपका रहने वाला है। तो यहाँ पर देखिए ऑप्शन में दस दिया हुआ है, यस दस दिया हुआ तो इसका आंसर क्या हो जाएगा नंबर बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक वृत्त की परिधि तथा क्षेत्रफल का संख्यात्मक मान बराबर है, वृत्त की त्रिज्या का संख्यात्मक मान ज्ञात करो, ठीक है। बहुत ईजी क्वेश्चन है ये भी, इसमें ओनली सूत्र रखना है। वृत्त की परिधि का क्षेत्रफल होता है टू पाई आर टू पाई आर, और वृत्त का क्षेत्रफल होता है पाई आर का स्क्वायर, ठीक है। तो यहाँ पर एक आर से एक आर कट गया, यहाँ पर एक आर बचा और पाई से पाई कट गया, तो आर बराबर क्या संख्यात्मक मान बचा दो। तो यहाँ पर आप देखिए यहाँ ऑप्शन में दो दिया हुआ है, यस, तो दो दिया हुआ है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा नंबर ए। बहुत ईजी क्वेश्चन होते हैं, आपको दिमाग बस लगाना है। आप ये मत सोचिए कि, कि गलत बहुत हार्ड क्वेश्चन आते हैं, ज़्यादा हार्ड क्वेश्चन आपको देखने को नहीं मिलेंगे, बस आपको थोड़ा सा माइंड सेटअप करके इसको सॉल्व करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको दिख रहा है कि निम्नलिखित पूर्णांकों का महत्तम समावर्त ज्ञात कीजिए, पंद्रह, तीस और पैंतालीस। देखिए यहाँ स्वाभाविक आपका पंद्रह आने वाला है, क्योंकि देखिए तीनों संख्या पंद्रह से डिवाइड हो जा रही है, पंद्रह दूनी तीस और पंद्रह तिया पैंतालीस, ठीक है। तो पंद्रह दूनी तीस और पंद्रह तिया पैंतालीस, तो पूरा डिवाइड हो जा रही है, तो आपका पंद्रह आंसर आने वाला है नंबर ए, ठीक है। ये देख के ही आपको आंसर पता चल जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, क्रमागत दो विषम धनपूर्ण संख्या ज्ञात करो जिसके वर्ग का योग दो सौ नब्बे होता है। तो हमको डायरेक्ट कुछ नहीं करना है, हमको ऑप्शन से ही पता कर लेना। देखिए नंबर पहला वाले ऑप्शन का स्क्वायर कितना होता है, ग्यारह के स्क्वायर और तेरह का स्क्वायर कर लीजिएगा तो ग्यारह का एक सौ इक्कीस रहेगा प्लस और तेरह का एक सौ उनहत्तर रहेगा। योग कर दीजिए, नौ और एक दस और छः और दो आठ और एक नौ और एक और एक दो, दो सौ नब्बे आ गया। तो इसका पहले नंबर का आंसर सही रहने वाला, आपको ऑप्शन से ही सॉल्व हो जाएगा, आपको ज़्यादा कुछ नहीं करना है। तो ए नंबर का ऑप्शन इसका सही हो जाएगा, ग्यारह और तेरह। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, निम्नलिखित में से सबसे छोटा खंड बताइए, ठीक है। यहाँ पर दो बटे पाँच दो बार दे दिया हुआ है, तो हम इसको पहले वाले को नहीं करेंगे, इतने को करना है, ठीक है। आठ बटे पच्चीस, सात बटे पंद्रह, दो बटे पाँच और तीन बटे दस। हमको क्या करना है, पहली वाली संख्या को ले लेना है और पहली वाली संख्या को सभी के साथ आपको गुणा करना है, ठीक है। दो बटे पच्चीस, आठ बटे पच्चीस को जितने दिया हो सात बटे पंद्रह, दो बटे पाँच, तीन बटे दस के साथ गुणा करना है। आठ बटे पच्चीस गुणित सात बटे पंद्रह। अब तिर्यक गुणा कर दीजिएगा, एक मिनट, आप तिर्यक गुणा कर दीजिएगा तो आपके सभी का आंसर निकल के आ जाएगा। यही ट्रिक है इसकी साथियों। तो यहाँ पर पंद्रह, यहाँ पर आप गुणा करेंगे तो एक सौ बीस, पंद्रह अट्ठे एक सौ बीस आपका ये हो जाएगा और पच्चीस सत्ते एक सौ पचहत्तर। तो यहाँ पर देखिए छोटा क्या है, यही संख्या छोटी आ रही। अब सेकंड आप फिर से आप ले लीजिएगा आठ बटे पच्चीस, आठ बटे पच्चीस गुणित, इसके बाद कौन सी संख्या दी हुई है अपनी, दो बटे पाँच, फिर गुणा कर दीजिएगा आठ पंजे चालीस और पच्चीस से कम पच्चीस दूनी पचास, ठीक है। ये भी बड़ी आ रही है थोड़ी। अब लास्ट संख्या है, लास्ट संख्या गुणा कर लीजिएगा आठ बटे पच्चीस गुणित तीन बटे दस, तो अस्सी आ जाएगा, आठ धाम अस्सी, पच्चीस में पच्चीस, पच्चीस दूनी तीस, पच्चीस तिया पचहत्तर। तो यहाँ पर देखिए सबसे छोटी क्या आ रही है, पचहत्तर आ रही है, ठीक है। सबसे छोटी पचहत्तर संख्या आ रही है इसकी तीन बटे दस के साथ करने पर, तो इस यहाँ पे कौन सी संख्या आ जाएगी आपकी, तीन बटे दस आपका आंसर जो सही रहने वाला है, ठीक है। तीन बटे दस आपका आंसर जो है सही रहने वाला है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा। तो आप इससे भी ज्ञात कर सकते हो साथियों, दशमलव पद्धति से पद्धति से भी आप इसको कर सकते हो। जैसे कि पच्चीस बटे आठ दिया हुआ है तो आप दशमलव लगा के भी इसको सॉल्व कर सकते हो। वो ट्रिक बहुत लंबी हो जाएगी, आप ये ट्रिक से करना तो आपको जल्दी सॉल्व हो जाएगा। यदि नहीं आपको समझ में आ रहा है तो आप एक बार कमेंट्स कर दीजिएगा कि अठारह नंबर क्वेश्चन हमको समझ में नहीं आया है, तो हम आपको कमेंट सेक्शन में ही आपको इसका हल दे दीजिएंगे। साथ ही सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि आप लोग मैथ के क्वेश्चन क्या है कि आर्मी के पेपर में जाते हो, सबसे पहले आप जी के जी एस सब कुछ कर लेते हो, यस करना चाहिए, पर देखिए मैथ के जो सवाल है इजी क्वेश्चन रहते हैं वो आपको पहले कर लेना है, क्योंकि आपका स्कोर ज़्यादा हाई हो जाएगा तो आपको अच्छा लगेगा। और जो क्वेश्चन नहीं बन रहे उसको आप लास्ट में कीजिएगा थोड़ी मेहनत से, ठीक है। और मैथ्स को आप ज़्यादा माइंड मत कीजिएगा, क्योंकि मैथ्स आप जितना कठिन सोचते हो उतना कठिन नहीं आती, बस आपको थोड़ा सा माइंड लगाने का रहता है। तो साथियों ये तीन सेक्शन मैंने आपको करवा दिया हूँ। अब आपका जो है एक सेक्शन बचा है इंग्लिश का, इंग्लिश का आपका जो सेक्शन बचा है वो इंग्लिश का सेक्शन मैं आपको नेक्स्ट वीडियो पर ला के दे दूँगा। और साथियों कमेंट्स करिएगा कि नेक्स्ट क्वेश्चन पेपर आपको मैं कौन सा सॉल्व करवाऊँ, तो आप कमेंट में बता दीजिएगा, तो नेक्स्ट क्वेश्चन पेपर मैं वही लेकर आऊँगा, ठीक है। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और नेक्स्ट वीडियो पर ज़रूर मिलते हैं इंग्लिश के पच्चीस क्वेश्चनों के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।